जो लोग बहुत सीरियस TRADING को यूज करना चाहते हैं, बहुत सीरियस ट्रेडर बनना चाहते हैं। It is loaded with the data, loaded with the data. Simple tool है, सबसे सिंपल टूल ये है। अगर हम इसको एनालाइज करने की कोशिश करें, ये टूल हमें ये बताने की कोशिश करता है कि बायर्स इनिशिएट कर रहे हैं या सेलर्स इनिशिएट कर रहे हैं, बायर्स हैवी हो रहे हैं या सेलर्स हैवी हो रहे हैं। बहुत अच्छा टूल है, आप इसको यूज करके देखिए, बहुत ही बढ़िया है। जब तक आप सेल्फ डिपेंडेंट नहीं बनेंगे ना, तब तक मजा नहीं आएगा, ध्यान रखना। अभी कल के मार्केट में भी सेलिंग ही ओवर पावर कर रही थी, आज का बाजार खुलने दीजिए, समझ में आएगा कि आज सेलर्स इनिशिएट कर रहे हैं, बायर्स इनिशिएट कर रहे हैं। जो जो टूल्स हो सकते हैं आपसे यूज़ करने की कोशिश करेंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर में जो हम और भी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। There are multiple features, like I mean we have so many optimizers, we have strategies, possibilities here, trap indicators, जहाँ कॉल ऑप्शन वाले कॉल राइटर्स ट्रैप हो जाते हैं या पुट राइटर्स ट्रैप हो जाते हैं, जहाँ हम कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन ले सकते हैं, वो स्टॉक्स ढूंढ सकते हैं। तो ट्रैप इंडिकेटर फॉर एग्जांपल, अगर हमें यहाँ पे जब तक मार्केट खुलती है डिस्कस करते हैं कॉल राइटर्स ट्रैप्स, अगर मुझे कॉल राइटर्स ट्रैप दिखाई देते हैं तो यहाँ पे मैं कॉल ऑप्शन बाय कर सकता हूँ as per the software, as per the analysis. वैसे भी पास्ट में अगर देखेंगे तो ध्यान से देखिए, राइट साइड में रिटर्न्स का एक कॉलम है राइट साइड में। जब जब देखिए डिक्सन में नाइनटीन्थ मई को कॉल राइटर्स ट्रैप हुए थे और अभी तक कॉल राइटर्स ट्रैप हैं। प्राइस था थ्री थाउजेंड रुपीज़ का और अब बढ़ के हो गया फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड फोर्टी टू। मतलब नाइनटीन्थ मई से लेके ट्वेंटी सिक्स जून, डेढ़ महीने के अंदर अंदर डिक्सन ने हमें फोर्टी टू परसेंट की हॉपिंग रिटर्न्स दिए, फोर्टी टू परसेंट की। That is huge. Cummins India call writers were trapped on twenty six May, exactly twenty six June है, एक महीने पहले सत्रह सौ अड़तालीस रुपए के भाव पे। और एक महीने पहले उसकी कॉल ऑप्शन आपने परचेज की होती तो यहाँ भी छह परसेंट का गेन आपको आ रहा है। आईटीसी में फ्लैट है, आईटीसी मालूम है आपको बहुत ज़्यादा हाई बीटा स्टॉक्स नहीं, आपको स्टॉक्स को चूज करना आना चाहिए। हाई बीटा स्टॉक्स होंगे तो वॉलेटिलिटी का मजा ले पाएंगे। और बिंदो फार्मा सिक्स फिफ्टी फोर रुपीज़ पे ट्रैप हुए थे, साढ़े सात सौ रुपये चल रहे हैं, सात परसेंट की रिटर्न आ चुका है वो तीस मई को, एक महीने से कोई भी कम टाइम। तीस मई को ही पीएफसी में कॉल राइटर्स ट्रैप हुए थे वन एटी टू के प्राइस पे, नाइन दस नाइन परसेंट की, nine point nine percent, ten percent की रिटर्न दे चुका है। आरईसी में टेन परसेंट की रिटर्न आ चुकी है। अपोलो टायर्स में फाइव परसेंट, सेवन परसेंट। देखिए ऐसा नहीं कि यहाँ लॉसेज नहीं होते, लॉसेज भी होते हैं। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ में बारह जून को अभी चौदह दिन पहले दस परसेंट की रिटर्न दे चुका है। दस परसेंट की रिटर्न अगर स्टॉक ने दिए तो उसकी ऑप्शन ने मल्टीपल रिटर्न दिए होंगे, ध्यान रखना। पीईएल पेरावेल एंटरप्राइज लिमिटेड बारह जून को कॉल राइटर्स ट्रैप हुए थे और दस परसेंट ये स्टॉक दे चुका है। कम से कम तीन चार नौ परसेंट की रिटर्न है। देखो यहाँ माइनस भी है, कहाँ पे? एस्ट्रल पाइप्स में टू थाउजेंड सेवनटीन में ढाई परसेंट का माइनस चल रहा है। कब आया? तेरह जून को। ऐसा थोड़ी ना लॉस नहीं होंगे, लॉस भी होंगे, बट अगर किसी टूल की हमारी एक्यूरेसी सेवेंटी एटी परसेंट है, दैट इज ह्यूज. इतने सारे ग्रीन में वन टू थ्री, सिर्फ तीन रेड है, ये फ्लैट है अभी, चार रेड है, फ्लैट है अभी, फ्लैट है। और अभी अभी जो स्टॉक्स में कॉल राइटर्स ट्रैप होते दिखाई दिए हैं, या doctor Reddy, Can Fin Homes, Pidilite Industries, IndusInd Bank, M F S L, Bharti Airtel, Indus Indus Tower, H D F C Bank, H D F C, Lupin, Shriram, Trent, Exide Industries. Exide देखो कहाँ से कहाँ गया, इसको मैं 180 से देख रहा हूँ, इसमें कॉल लेटर ट्रैप चल रहे हैं और एक्साइड 180 से लेके दो सौ बत्तीस रुपए का भाव हो गया अभी तक। This is super. L N T housing finance में मैं कब से कॉल लेटर ट्रैप देख रहा हूँ, सेवेंटी रुपीज से, आज उसका भाव एक सौ बीस रुपए के आसपास में आ गया। करेंगे सो टूल जब तक नहीं होगा ना तब तक मजा नहीं आएगा। आपके पास टूल होना बहुत जरूरी है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जैसे आप साइन अप करेंगे, लॉगिन करेंगे, जो भी पेमेंट प्लान आप चूज करेंगे उसमें हज़ार दो हज़ार का डिस्काउंट जरूर मिलेगा इंस्टेंट। पर ऐसा नहीं आप उसके आपने लॉगिन आज बना लिया और डिस्काउंट आप दस दिन बाद लेने जा रहे हो, ऐसा नहीं होगा। आज ही आपको जब भी आप लॉगिन करेंगे, जब भी आप आईडी बनाएंगे, परचेज कीजिए, मंथली प्लान लीजिए, ईयरली लीजिए, मंथली लीजिए, जिसको जैसा समझ में आए वैसा लेने की कोशिश कीजिए। बहुत सारे टूल्स प्रो के लिए हैं, राइट। यहाँ क्या एफ एन ओ स्कैनर्स है, पार्टिसिपेंट डेटा, पार्टिसिपेंट डेटा देखो ये कितना इंपॉर्टेंट डेटा है भाई, कितना इंपॉर्टेंट डेटा है जिन लोगों को समझ में आता है। अब अगर मैं फ्यूचर इंडेक्स की बात करूं तो यहाँ पे एफ आईज लॉन्ग है नाइन्टी वन थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट्स के साथ में, ओपन इंटरेस्ट है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वैल्यू, वॉल्यूम, जो आप करना चाहे, वॉल्यूम करना चाहे, कितना क्वांटिटी है, कितने पैसे के इंटरेस्टेड है, मतलब यहाँ पे तीन हज़ार दो सौ बासठ करोड़ रुपए की ऑप्शन बाय एफ आईज ने फ्यूचर बाय किया हुआ है, तो फ्यूचर सेल किया हुआ तीन हज़ार चार सौ तेईस करोड़ का। ऑप्शन इंडेक्स के अंदर में ये देखिए ये वैल्यू है, मतलब नेट में सेलर ही है बेसिकली, वो थोड़ा सेलिंग दिखाई दी है उनको ट्वेंटी नाइन्थ मई को, ये ट्वेंटी नाइन मई की जो एक्सपायरी है उसमें वो थोड़ा सेलर दिखाई दे रहे हैं। स्टॉक्स में बाइंग हो रही है, फ्यूचर के स्टॉक्स में बाइंग हो रही है, ऑप्शन के स्टॉक्स में भी बाइंग हो रही है, नहीं इसमें भी थोड़ी सी एक लिटिल बिट सेलिंग है, बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब नेक टू नेक चल रहा है। तो डेटा इज लोडेड, डेटा में आपको क्या चाहिए वो सबसे बढ़िया, रोल ओवर कितना हुआ है ना, हिस्टोरिकल रोल ओवर आपको देखना है। इतने डेटा चीज़ें कि अभी तक मैं इसको पूरा नहीं देख पाया हूँ, पर मेरे काम की जितनी चीज़ें हैं मुझे बहुत ज़बरदस्त मज़ा आ रहा है। बिल्टअप चेक करने, बिल्टअप ब्रेथ क्या है बाजार की, मतलब समझ में आता है ना कहाँ हो क्या रहा है भाई, कितने स्टॉक्स के अंदर में लॉन्ग हो रहा है, कितने में लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रही है, कितने में शॉर्ट्स हो रहे हैं, कितने में शॉर्ट कवरिंग हो रही है, टाइम फ्रेम के हिसाब से। अच्छा, ये सिर्फ आपके फ्यूचर के स्टॉक्स के लिए ध्यान रखना, ये बिल्कुल भी नॉन एफ एन ओ स्टॉक्स के लिए नहीं है। यहाँ पे अभी सेलर ही इनिशिएट करते, सेलर ही दबाव में है, सेलर ने दबाव डाला हुआ है, सॉरी, राइट। ये भाई बड़ा ज़बरदस्त डेटा है यार, ये डेटा ना आपको कहीं मिलेगा नहीं, मैं बता रहा हूँ। आप दुनिया भर का खर्चा जगह जगह करते हो, थोड़ा खर्चा इसके ऊपर करो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये पिछले बीस साल का डेटा मैं इस पर स्टडी कर सकता हूँ, पिछले बीस साल का डेटा अगर मैं स्टडी करूँ, ये देखो तो जनवरी के महीने में Nifty नेगेटिव रिटर्न देती है, फरवरी में नेगेटिव देती है, मार्च से बुलिश होना स्टार्ट होती है, अप्रैल में दो परसेंट का एवरेज रिटर्न है, मई में आधा परसेंट का रिटर्न है, जून में एक परसेंट के आसपास का रिटर्न है और जुलाई में वो तीन परसेंट का रिटर्न देती है। अगस्त में डेढ़ परसेंट, सितंबर में ढाई परसेंट, अक्टूबर में सवा परसेंट, नवंबर में two point three percent and दिसंबर में two point eight eight percent. This is a huge data guys, this is a huge data. इस डेटा के लिए ये जो कंपनी है एनएससी को महीने के कम से कम पचास लाख रुपए देती होगी, ये पता है आपको? डेटा सोर्सिंग के लिए एनएससी को पचास लाख से ज़्यादा रुपए की फीस पे की जाती होगी, ये मैं बता सकता हूँ आपको मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से। और ये डेटा अगर आपको दो चार हज़ार रुपये में फ्री में मिलता है ना, वो फ्री है दो चार हज़ार रुपये में। अगर आप सीरियस यूज़र है ना तो आपको सोचना भी नहीं चाहिए। आप जाओ ऐसा कोई टूल बना के देखो करोड़ों रुपए लग जाएंगे टीम सेटअप करने में, सेटअप बनाने में, सॉफ्टवेयर फ्लोट करने में, परमिशंस लेने में, कॉम्प्लायंस सेटल करने में करोड़ों रुपए लग जाते हैं। अगर हमको कुछ थोड़े से कुछ हज़ार रुपए देके अगर कुछ डेटा मिल रहा हो ना, तो मेरे हिसाब से अगर आप ट्रेडर हैं तो आप सबके पास होना चाहिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चाहिए तो ले लेना। कूपन कोड यूज़ करना, मेरा नाम विपुल है, वी आई पी एल, तो आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएंगे। यहाँ पे जुलाई में 2.88% की रिटर्न एक्सपेक्टेड है गाइस। वैसे भी अगर आप देखोगे तो Nifty जुलाई के अंदर में पाँच परसेंट, साढ़े नौ परसेंट, साढ़े चार परसेंट, दो हज़ार दो में नेगेटिव रिटर्न दी थी नौ परसेंट के आसपास की। उसके बाद की बात करें पाँच परसेंट, नौ परसेंट, आठ परसेंट, एक परसेंट, माइनस में कितनी होती है तीन परसेंट, एक परसेंट, एक परसेंट, और ऊपर जाने को बढ़िया चलती है डेढ़, ढाई, साढ़े चार, छः, साढ़े छः परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट। तो जुलाई can be fantastic month guys for Nifty specially. और I can find out for, for any stock for that sake. किसी भी स्टॉक के बारे में मैं उसका एनालिसिस कर सकता हूँ। पिछले 22 साल का डेटा मेरे सामने आता है कि कौन सा स्टॉक कौन से महीने में परफॉर्म कर सकता है, करेगा नहीं करेगा गारंटी नहीं है, but near to the expectations हो जाता है। एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई हो जाती हैं। आप अपने स्टॉक के बारे में पूछा जाता है, फॉर एग्जांपल रिलायंस की बात कर रहे हो आप, आपके पास रिलायंस है तो रिलायंस का परफॉर्म करता है भाई, रिलायंस जुलाई के महीने परफॉर्म करता है। देखो मई से, अप्रैल मई से, अप्रैल फेब से चलना स्टार्ट होता है, गियर बदलता है मार्च में, अप्रैल में साढ़े चार परसेंट की रिटर्न देता है। ये स्टडी कर लेना प्लीज आगे, बहुत इंटरेस्टिंग डेटा है, बहुत इंटरेस्टिंग है। This is live analysis guys.